नमस्कार दोस्तों मैं एड़ोकेट विश्णुधारी सी विश्णुधारी सी लिगल चेनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मेरे वीडियो बनाने का ट्रफिक है कि क्या कोई बेक्ती चाहे पिता ही क्यों नहों अपने पैत्रिक संपत्ती को बाहरी लोगों को गिफ्ट कर सकता है दोस्तों आईए देखते हैं इस मिंदू पर कानून क्या काता है और सुप्रीम कोट क्या काता है दोस्तों इंडियन सक्सेशन एक्ट 1925 की धारा 112 में गिफ्ट के बारे में परिभासा दी गई है इस धारा 112 इंडियन सक्सेशन एक्ट के अनुसार गिफ्ट जो है आप अपनी संपत्ती को किसी अनवेक्ती को दान करने का अधिकार रखते हैं दोस्तों और जिस दस्तावेज पर आप उसे अपना संपत्ती दान करते हैं उसे गिफ्ट डीड कहा जाता है दोस्तों अगर आप किसी नावालिक को अपना संपत्ती दान करते हैं तो नावालिक रिसीव नहीं करेगा चुकि बालिक व्यक्ति जो होता है आप दान देंगे वो दान गरहन करने का। इसलिए अगर आप किसी नावालिक के नाम से अपनी संपत्ति दान करते हैं तब आपको उसके गार जीयन बार्टि बनाना होगा। प्रसबर्ता है दोस्तों कि क्या दान पत्र है रइस्टर होना आनिवार्ज है। तो Section 17 Indian Registration Act या प्रावधान करती है कि जो भी टाइटिल ट्रांसफर का दस्तावेज है, टाइटिल ट्रांसफर का मतलब स्वत हस्तांतरन, चाहे वो सेल डीड हो, डीड ऑफ गिप्ट हो, रिलिक्ष्मेंड डीड हो, जिसे आप रिलिज डीड भी कहते हैं, ये सारी दस्ताव इसको न्याल है, एवडेंस के रूप में स्विकार नहीं करेगी, और या वाइट डीकलेर कर दिया जाएगा, इन्वैलिड डीकलेर कर दिया जाएगा, इसलिए दोस्तों, डीड ऑफ गिप्ट, सेल डीड, रिलिक्ष्मेंड डीड, इन समों का रिजिस्टेशन जरूरी है, जब सेक्षन 49 ट्रांसफर अपरफटी एक के अनुसार, आपका अन्रेजिस्टर डीड या अन्रेजिस्टर डीड अफ गिप्ट इन्वैलिड डिकलेर हो गया, सुन निगोसित हो गया, वाइट डिकलेर हो गया, तो वह समपत्ती पुना अपने मूल मालिक में लोड जाती है गिप्ट आप तिलक दहेज में अपने बेटी या दमात को दे सकते हैं, उत्तर सीधा सीधी इस पर अन्रबूल सुप्रेम कोट ने भी कहा कि नहीं, तिलक दहेज लेना और देना दोनों अपराद है, इसलिए आप अपनी पैतरिक समपत्ती को या किसी भी समपत्ती को तिलक में आप नहीं दे सकते हैं, गिफ्ट के रूप में, क्या गिफ्ट दान जो है, पैतरिक समपत्ती में बिना बटवारा किसी किये किसी बाहरी लोगों को किया जा सकता है, आए दोस्तों इस पर अन्रबूल सुप्रिम कोट क्या कहता है, इसे देखें, केस का टाइटिल है स्य पैतरिक समपत्ती में कोई भी व्यक्ति अपना पैतरिक समपत्ती को अगर वो किसी बाहरी व्यक्ति को दान देना चाहता है, तो पहले उस पैतरिक समपत्ती का बटवारा करें, वो समपत्ती उसे भाबदादे से मिली है, और उसके भी बाल बच्चे हैं, उसका भी सेर उस स दमाना जाएगा, इसके लिए उसे उस संपत्ति का पुर्ण विभाजन कराना होगा, विभाजन वे परिवार के सारे सुदस्तों को सेर मिल जाएगा, और जो उसका खुद का सेर होगा, उसी संपत्ति को दान दे सकता है, या उसी संपत्ति का वो डीड ओफ गिफ्ट किसी भी ब्यक्ति के फक्स में एक्जक्यूट कर सकता है अब रही बात दोस्तों कि क्या सेल्फ एक्वार फरफटी निजी कमाई की संपत्ति को दान कोई दे सकता है हाँ दोस्तों निजी कमाई की संपत्ति पर किसी का अधिकार नहीं है न बेटा है न बेटी है किसी का अधिकार अगर गलती से आप किसी को दान दे भी दिये तो उस दस्ताबेज को उस डीड ऑफ गिफ को ने अले वाइट डिकलियर कर देगा या नि सुन गोसित हो जाएगा अपने वो संपत्ती उस परिवार में वापत से ले जाएगी तो धन्यवाद दोस्तों एहीं पर मेरा यह वीडि पसंद आया तो आप इसे लाइक करें सबस्क्राइब करें अपने साथियों को सेर करें धन्यवाद अब इसे सगले वीडियो में